आप सब बहुत ज़्यादा सीरियस हो गए तो थोड़ा बहुत हंस लीजिए। हंसने के लिए तैयार हैं? बहुत स्लो आवाज़ आ रही है। तैयार हैं आप सब? बचपन में मेरे गांव में एक फूफा जी रहते थे। वो एकदम वन साइडेड बातें करते थे, वो एकदम बढ़ा चढ़ा कर बात करते थे। लेकिन अब वो हैं नहीं, लेकिन उनके कुछ बच्चे हैं जो उनके भी बाप हैं, और वो आजकल न्यूज़ चैनल में एंकर का काम कर रहे हैं। ये न्यूज़ एंकर, ये लोग अपने अल्फाज, अपने जज्बात भाड़े पर रखकर पैसे कमाते हैं। आप तो जानते होंगे सबसे बड़े देशभक्त, जर्नलिस्ट के भगवान, जर्नलिस्ट के बाप कौन है? जानते हैं कोई? अर्नब। जानते हैं? अर्नब को आप सब देखते ही होंगे। <laughs> वो तीन चार लोगों को बुलाता है, लेकिन बोलता सिर्फ अकेले ही है। अगर कोई भी थोड़ा सा मुंह भी खोला तो बोलेगा बैठिए बैठिए, ये देश का मामला है, आप कैसे बोल सकते हैं, let me speak, let me speak, बैठिए। वो बोलता है भाई मैं बोला ही कहाँ कुछ। फिर कोई धीरे से उंगली उठाने की कोशिश कर रहा है, आप ऐसे देश के मामले पे उंगली कैसे उठा सकते हैं? भाई कब से गया नहीं हूँ, जाऊँ मैं? आप सब जानते होंगे कि लड़कियों की वजह से दोस्तियाँ टूट रही है, लेकिन यहाँ तो अर्नब की वजह से भी दोस्तियाँ टूट रही है। मेरे दो बेटे हैं जिन्हें हम दोस्त कहते हैं, और उन <laughs> आप भी कहते हैं, और उन सबकी सोच आपस में मिलती नहीं है। एक लड़कियों में कैटेगरीज, कैटेगरीज बनाता है, सुंदर, अति सुंदर, ओ तेरी तो, और दूसरा सुंदर, अति सुंदर, गोरी, काली से कुछ मतलब ही नहीं है, उसे चाहिए बस लड़की होनी चाहिए और जिंदा होनी चाहिए। वो सब आपस में बैठकर अर्नब भगवान का डिबेट देख रहे थे और आपस में ही भिड़े पड़े हैं। एंकर बोल रहा है Pakistan ne Teke Diye Ghutne, अब पाकिस्तान मांग रहा भीख, इसी पे लड़े हुए हैं वो सब। और दूसरा बोल रहा है देख देख पाकिस्तान टेक दिया घुटना और अब भीख भी मांग रहा है, और इसी पे भिड़े हैं। तब जाके उन सबको समझाना पड़ा भाई आज जुम्मे का दिन है और वो सब नमाज पढ़ रहे हैं। <laughs> कोई भी। लेकिन अब इस बार वो सब लड़े नहीं बल्कि डर गए, क्योंकि एंकर ने बोला हिंदू खतरे में है, अब हिंदू खतरे में है, भारत का हो रहा इस्लामीकरण, दो हज़ार उनतीस तक भारत हो जाएगा इस्लामिक राष्ट्र। अब वो सब डर गए हैं कि अब तो होली दिवाली भी नहीं मना पाएंगे और भंडारे का पूड़ी भी कैंसिल हो जाएगा। तब उन सबको समझाना पड़ा भाई तुम तो मुस्लिम हो, तुम काहे डर रहे हो।
वैसे हेट का मतलब होता है नफ़रत, लेकिन ये सब न्यूज़ वालों के लिए हेट का मतलब डिबेट होता है। और ये उन्हीं को बुलाते हैं जिनके बीवी से झगड़ा हुआ होता है। और ये एंकर इतने जोश, इतने जज्बे में होते हैं, ऐसा देख के लगता है जैसे नाश्ते में पाव किलो शिलाजीत खा कर आए हो जैसा। ब्लास्ट करेंगे, धमाका करेंगे, फोड़ देंगे, सब बोलते रहते हैं। अगर इनके बगल में सुतली बम भी रख दो, सुतली बम, तो बम बाद में फटेगा, पहले <laughs> जाने दो, गंदी बात नहीं करेंगे हमसे। वैसे मैं एक यूट्यूब पे वीडियो बनाता हूँ, यूट्यूब चैनल पे, तो मुझे कुछ मैसेजेस आते रहते हैं। तो एक मैं एक लड़के ने मैसेज किया हेलो, मैंने लिखा हाय, फिर वो बोल रहा है मुल्ले कटुए साले <laughs> अस, अपना असली नाम बता। मैंने बोला यार जब यही बोलना था तो हेलो क्यों बोला? ऐसे ऐसे कौन ग्रेटिंग करता है भाई, हेलो बहुत चूतिए लग रहे हो। और ये सब एंकर अब टाइटल भी ऐसे ही डालते हैं, Pakistan ne टेक दिए घुटने, और डालेंगे झुकता पाकिस्तान झुकाता हिंदुस्तान, लेटता पाकिस्तान लेटाता हिंदुस्तान, और मोदी इंडिया का बाप। अब इंडिया पूरा कंफ्यूज है कि मोदी की शादी भी हुई है कि नहीं हुई है अभी। और ये सब न्यूज़ भी ऐसे ही पढ़ रहे हैं। बारह लड़ाकू विमान उड़े बीस एयरपोर्ट से, अब बीस से कैसे उड़ेंगे? ये सब ये सब चोर बाजार से ऐसे ही कैलकुलेटर खरीद कर लाते हैं। अब बहुत जल्द ही ये सब ऐसे ही बोलेंगे कि मम्मी कसम पापा कसम सच्ची न्यूज़ पढ़ रहा हूँ। Thank you.